जब से मैंने अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया था, तब से मेरा मन था कि भाई studio headphones उनको मैं यूज़ करूँ। जैसे बड़े बड़े अमेरिका के यूट्यूबर्स यूज़ करते हैं Audio Technica A T H M fifty X वगैरह, वैसे headphones यूज़ करो। और अभी रिसेंटली एक कंपनी आई है भाई oneodio करके। उन लोग काफ़ी ज़्यादा सस्ते में headphones बनाते हैं, वो लेवल की क्वालिटी देते हैं एक्चुअली में। तो भाई मैं ढूंढ ही रहा था, मैं सोच रहा था कि मंगाऊँ मंगाऊँ मंगाऊँ, उतने में मेरे को सामने से आई कि भाई ये हम आपको headphone भेजना चाहते हैं oneodio का, आप एक बार ट्राई करो और रिव्यू करके अपने ऑडियंस को बताओ। मैं बोला यार सोने पे सुहागा हो गया। तो मैं खरीदने वाला था और मुझे सामने से आ गया। मैं खरीदने वाला था ये वाले headphone जिनका नाम है oneodio pro 10। ये जो oneodio pro 10 है ये one of the best headphone है जो मैंने अभी तक की यूज़ किया है। ये headphone आते तो 2000 रुपए के हैं, लेकिन इतनी बड़ी बड़ी बातें मैंने इसके बारे में सुनी है ना, ऐसा सुना है कि भाई 10,000 के headphone जो है उनके लेवल की ऑडियो क्वालिटी मिलती है हमको। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is the full review of this oneodio pro 10 after using it for more than 25 days. So let's begin. लगभग लगभग 27 दिन पहले मेरे पास ये आया है। एक दो दिन तो लगभग लगभग इसको बर्न इन करने में ही चले गया। उसके पहले इतनी अच्छी आवाज़ क्वालिटी की थी नहीं। फिर जब मैंने बर्न किया दो दिन तो फिर कुछ समझ में आने लगा है। अभी उसके पहले मैंने अनबॉक्सिंग किया है, तो भाई पहले आप लोग अनबॉक्सिंग देखो, उसके बाद हम रिव्यू की बात करते हैं।
ये है हमारा oneodio का स्टूडियो 10, 24 मंथ्स की एक्सटेंडेड वारंटी है अगर आप रजिस्टर करोगे तो। dj headphone, power of the music, pro 10 G इसका मॉडल है। फ्रीक्वेंसी 22 को 20,000 किलो हर्ट्ज, स्पीकर 50 एम एम का है, नियोडियम ड्राइवर है और बहुत सारे इनपुट्स वगैरह भी दिए हुए हैं। यहाँ पर इम्पिडेंस वगैरह दिया है, बहुत सारी जो स्पेसिफिकेशन है नॉर्मल। ओके, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं। अगर आप इनको अमेज़न पे रिव्यू करोगे तो फ्री गिफ्ट मिलेगा आपको 50 रुपये का। That is weird. ये रजिस्ट्रेशन के लिए है और ये है मेन अपना बुक जिसके अंदर सारी डिटेल दी हुई है। ये है हमारे मेन headphones. तो इसके अंदर हमको दो केबल मिल जाती है। एक ये बड़ा वाला डीजे वाला केबल है, इसको आप एम्पलीफायर वगैरह में कनेक्ट कर सकते हो आराम से। तगड़ा है ये भी, केबल का क्वालिटी बहुत अच्छा है। और ये भी देखो 3.5 एम एम, जो ये 6 एम एम का जैक है ये भी गोल्ड प्लेटेड है। ये 3.5 एम एम का भी जैक गोल्ड प्लेटेड है। उसके बाद ये देखो, ये मेन फ़ोन के लिए है, यहाँ पर माइक भी दिया हुआ है। ये पार्ट अंदर जाता है headphone के, तो इस ये भी गोल्ड प्लेटेड है और ये वाला पार्ट भी गोल्ड प्लेटेड है। और ये फ़ोन के अंदर यूज़ कर सकते हो आप। और इसकी भी वायर की क्वालिटी ठीक है, मतलब मस्त है एक्चुअली में काफ़ी। तो ये केस के अंदर ये वाला है headphones. ओके, बहुत ही बड़े हैं, तो ज़रा एक सेकंड के लिए रुको तुम। ये वाला केस मिला हमको यहाँ पर। केस की क्वालिटी भी ठीक है भाई, पूरी नहीं है। अब 2000 रुपये में क्या क्या लोगे भाई, ये केस है इसके साथ में। और ये है हमारे headphones, बहुत ही लूज़ लग रहे हैं, मतलब देखो ऐसा गिर जाते हैं, मतलब that means बहुत ही ज़्यादा वर्सेटाइल है ऐसे एक्चुअली देखा जाए तो। देखो ऐसा कुछ ज़्यादा ही ओके, काफ़ी बड़े हैं यार, मैंने हल्के में लिया था इनको, लेकिन ये तो काफ़ी बड़े हैं। और भाई ऐसा तगड़ा है क्वालिटी भी, ऐसा घूम जाता है और अंदर भी घूम जाते हैं, तो भाई कैरी करने को बहुत आसान होगा। और यहाँ पर ये लीवर है और यहाँ पे मेटल है भाई, तो अच्छी चीज़ है, मतलब टूटेगा जल्दी नहीं। ये अच्छा है, इस साइड पे भी है।
हाँ इधर भी मेटल है पूरा एडजस्ट करने के लिए। ये पूरा पार्ट देखो इतना घूमता है और इतना घूमता है, तो 90 डिग्री तक घूमता है बस। और ये वाला पार्ट भी इतना स्विवेल होता है, ये तो पूरा घूम जाता है गोल। और उसके बाद ये जो हेड बैंड है ये पूरा रेक्सिन का ही है मेरे ख्याल से, जो फॉक्स लेदर होता है ना, रेक्सिन बोल दो आप उसको, वही है। इधर oneodio की ब्रांडिंग है, इधर नीचे के साइड में ये पूरा पिंकिश कलर गोल्डनिश कलर का ये है पूरा, ये पूरा पार्ट ग्रे है। ये वाला पार्ट काफ़ी अच्छा है, मतलब पूरा सर्कुलर पैटर्न है, यहाँ पर लोगो है, यहाँ पर सिक्स एम एम का ये जो जैक है ये है यहाँ पर, और इसके अंदर थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक।
अप्रोक्सीमेटली समझ लो 25 डेज से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ और एडिटिंग में सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, सबसे ज़्यादा यूज़ इसको हम लोग एडिटिंग के लिए करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं build quality एंड डिज़ाइन की। तो भाई ये जो पूरा headphone है पूरा पूरा लगभग लगभग प्लास्टिक से बना हुआ है, कुछ कुछ जगहों पे मेटल का यूज़ है। और जो build quality है भाई, प्लास्टिक होने के बावजूद भी build quality काफ़ी अच्छी है, जैसे कि आप लोग देख रहे हो। ऐसा मेरे को लगता नहीं कि कहीं आ रहा टूट टूट जाएगा बहुत जल्दी, ऐसा कुछ लगता नहीं है, ये रिप्लेसेबल नहीं लगता। और जो ईयर कप्स भी है वो मेरे को आ, मतलब इतने ज़्यादा मज़ेदार नहीं लगे। मतलब ये जो headphones है इनमें मेमोरी फोम मैंने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था, क्योंकि 2000 की कॉस्ट है भाई, तो 2000 में मैं मेमोरी फोम क्या ही एक्सपेक्ट करूँ, लेकिन ठीक ठाक से है मैं ऐसा बोलूँगा। और ये जो पार्ट है बीच का ये पूरा गोल है, किसी किसी लोगों के कान में तकलीफ हो सकती है। ओवरऑल मैं build quality की बात करूँ तो build quality वगैरह मस्त है। और जो लुक्स है भाई, इसका डिजाइन जो है वो काफी ज्यादा तगड़ा है, बहुत ही ज्यादा। जो ऑडियो टेक्निका एम सीरीज के headphones है उनसे बहुत ज्यादा इंस्पायर्ड है। तो m50x वगैरह अगर आपने देखा होगा तो उसके ही टाइप का कुछ डिजाइन है इसका। मेरा हेड काफी बड़ा भी है तो उसके हिसाब से मेरे हेड पे एकदम फुल सेटिंग आती है। इससे बड़ा हेड होगा तो भाई थोड़ा सा आपके लिए अनकंफर्टेबल हो जाएगा और पूरे कान को कवर कर लेता है। देखो ये जो होल दिख रहा ना, इसके अंदर पूरा आपका कान चले जाएगा। जो आइसोलेशन है, साउंड आइसोलेशन इंडोर्स के हिसाब से काफी ज्यादा अच्छा है। आराम से बाकी जो बहुत सारी साउंड आसपास के इन्वायरमेंट का नॉइज होता है वो बहुत कम हो जाता है, तो ये अच्छा लगा मेरे को। अगर मैं कंफर्ट की बात करूँ तो जो अंदर जो कप्स है वो उतने ज्यादा मोटाई में नहीं है, मेमोरी फॉर्म नहीं है, बट और थोड़ा मोटाई में होता ना तो और ज्यादा कंफर्टेबल हो सकता है, क्योंकि कान का जो ये पार्ट होता है ना, कान का पार्ट वो थोड़ा थोड़ा अंदर के साइड में चुभता है, टच होते रहता, तो वो थोड़ा थोड़ा कुछ टाइम घंटों में ना, अगर आप घंटे घंटे तक यूज़ करते हो, और एडिटिंग तो भाई घंटों घंटों तक की होती है, तो वो थोड़ा सा इरिटेट करने लगता है, तो थोड़ा सा उठा के एडजस्ट करना पड़ता है, ठीक है। अगर आप चश्मा पहनते हो तो आपको और भी ज़्यादा अनकंफर्टेबल लग सकता है। बाकी ओवरऑल लॉन्ग आवर्स में भी काफ़ी कंफर्टेबल रहता है, एक एक दो दो घंटा कंटिन्यूसली पहन के बैठो, कुछ ऐसा दिक्कत होता नहीं है। इवन मैं मुंबई में रहता हूँ भाई, यहाँ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, उसके बावजूद भी ऐसा मेरे को कोई ऐसा दिक्कत लगा नहीं कि भाई पसीना हो रहा है, इतना ज्यादा एक्सट्रीम लेवल का कंफर्टेबल नहीं है। दो हजार रुपए के हिसाब से it is very very comfortable. मैं फीचर्स की बात करूँ तो भाई देखो, सबसे पहले तो बहुत ही ज्यादा कॉन्टैक्ट रहता है और बहुत ज्यादा घूमता फिरता है, अंदर चले गया भाई डीजे बनना है तो आप वो भी कर सकते हो। और डीजे लोग का headphone जो होता है वो ऐसे ही टाइप का होता है, जो मिक्सर्स वगैरह है उनके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल लगता है मेरे को, स्पेशली जो स्टार्ट कर रहे हैं अभी। एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करूँ तो भाई यहाँ पर है ना, दोनों headphones में जैसे आप लोग देख रहे हो दोनों साइड में पोर्ट्स दिए हुए हैं। ये साइड में three point five M headphone का पोर्ट है, नॉर्मल आपके फोन में जो लगता है वो वाला। सो ये जो पोर्ट है ना गाइस, इसको इधर पे डालेंगे ना
और ये वाला पोर्ट आपके कंप्यूटर के लिए, ये वाला केबल जो है बेसिकली, या तो फिर आपके पास अगर एम्पलीफायर वगैरह है तो भाई मजा आएगा, क्योंकि इधर पे इसको डाल दो और एम्पलीफायर में यूजुअली ऐसा 6.5 mm का इनपुट होता है, तो उसके अंदर आप डाल सकते हो। तो अभी इसको आप समझ लो, इसको आपने फ़ोन से कनेक्ट कर दिया, ठीक है। इसको फ़ोन से कनेक्ट करने के बाद ये जो एक पोर्ट खाली दिख रहा है ना, अब इसके अंदर आप headphones कनेक्ट करोगे ये वाले पोर्ट में, और वो headphone को कान में लगाओगे, और ये वाला पोर्ट अगर आपके कंप्यूटर में कनेक्ट है, गाना वाना बज रहा है, तो भाई इसमें भी सुनाई देगा, और जो सामने वाले headphone कनेक्टेड है ना उसमें भी सुनाई देगा। तो ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा तगड़ी है, मतलब आप एक इनपुट के थ्रू दो headphones में सुन सकते हो। अब हम लोग मेन मुद्दे की बात करते हैं जो है साउंड क्वालिटी। भाई साउंड क्वालिटी के मामले में मैं क्या ही बोलूं, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार साउंड है इसका। मेरी प्रेफरेंस जो है वो बैलेंस साउंड की है। मेरे को बैलेंस साउंड सिग्नेचर बहुत ज़्यादा पसंद आता है। जो इसका एक्चुअल में साउंड सिग्नेचर जो है वो काफ़ी ज़्यादा बैलेंस है, ना बहुत ज़्यादा बेस है, ना बहुत ज़्यादा हाइज है, ना बहुत ज़्यादा कुछ भी दिक्कत नहीं होता, ठीक है। तो ये मेरे को बहुत अच्छा लगा। देखो बहुत सारे headphones होते हैं ना जो महंगे महंगे होते हैं, उनमें डैक का रिक्वायरमेंट होता ही होता है। नॉर्मल एम्पलीफायर से जो आपके फ़ोन में आप डायरेक्ट कनेक्ट करोगे तो उतने अच्छे से नहीं चलेंगे जितना अगर आप एक एम्पलीफायर वगैरह लगा के चला पाओगे तो उसमें जो क्वालिटी मिलेगी। सेम इसके साथ भी है, मतलब अगर आप नॉर्मल फ़ोन में लगा के चलाओगे एकदम मस्त चलेंगे, नो डाउट, एकदम मस्त, एकदम अच्छे से चलेंगे। लेकिन अगर आपके पास जैक वगैरह है, एम्पलीफायर वगैरह है, जो अच्छे क्वालिटी के डैक्स आते हैं ना भाई, अगर उनमें लगाओगे तो भाई इसकी साउंड क्वालिटी बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी। अगर आप ऐसे बंदे हो जिसको नॉर्मल टाइप का म्यूजिक पसंद है, बहुत ज़्यादा बेस हैवी चीज़ें नहीं पसंद है, ठीक है, लाइक कुछ कुछ लोगों को एकदम थम्पी बेस चाहिए रहता है, बाकी दूसरी फ्रीक्वेंसीज जो मीडियम फ्रीक्वेंसीज है, जो वोकल्स है, उनसे उनको इतना फ़र्क नहीं पड़ता, खाली बेस चाहिए उनको। तो भाई ये उनके लिए नहीं है, ठीक है, ये उनके लिए नहीं है, ये उनके लिए है जिनको सारी फ्रीक्वेंसीज चाहिए। वोकल्स एकदम क्लियर आने चाहिए, हाइस तो एकदम खनक की आवाज़ आती है जब कोई भी चीज़ की, तो वो जो आवाज़ होती है एकदम परफेक्टली सुनाई देती है और बिना इरिटेट के। ये एक बहुत ही बड़ी निशानी है कोई भी अच्छे headphone की, जो हाई टोन्स होती है ना वो बिना इरिटेट किए आपके कान को सुनाई देवे, तो वो एक चीज़ इसमें मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। और जो बेस है, अब ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि बेस नहीं है, जो म्यूजिक बनाया रहता है बेसिकली वो जितना आपको सुनाने देना चाहता है कि भाई आपको इतना सुनाई देना चाहिए, इसमें उतना ही सुनाई देगा, उससे ज्यादा बेस नहीं सुनाई देगा। जो कोई गाना है ऐसा बेस हैवी है तो उसमें आपको बेस सुनाई देगा, डेफिनेटली सुनाई देगा। वोकल्स वगैरह बहुत ही ज्यादा क्रिस्टल क्लियर है, तो ये मेरे को काफी अच्छा लगा। जो ओवरऑल साउंड क्वालिटी है ना भाई, वो एक्सट्रीमली सेटिस्फाइंग है। मतलब 2000 रुपए में मेरे को नहीं लगता इससे अच्छा बेटर साउंड क्वालिटी वाला headphone आपको मिलेगा। मैंने दस हज़ार वाले बारह हज़ार वाले headphone तो यूज़ नहीं किए भाई, तो मैं उनसे कंपेयर तो नहीं कर सकता हूँ, लेकिन मैंने जो स्पेशली मैंने ब्लूटूथ headphones यूज़ किए, बहुत सारे ब्लूटूथ headphones यूज़ किए, पाँच हज़ार तक के, छः हज़ार तक के ब्लूटूथ headphones यूज़ किए, वो तो चाय कंपनी है भाई, उनमें तो मैं एडिट नहीं कर सकूँ, इतना बेकार क्वालिटी रहती है। मतलब गाने वाने सुनने के लिए ठीक रहती है, लेकिन जो एडिटिंग की बात आती है, जो ओवरऑल जैसे आप मूवीज़ वगैरह देख रहे हो तो हर एक डायलॉग एकदम परफेक्ट, कुछ गिरा तो परफेक्टली आवाज़ सुनाई देती है कि भाई वो कुछ गिर के टूटा है कैसा, वो सारी चीज़ें बहुत क्लियरली सुनाई देती है, तो वो मेरे को बहुत अच्छा लगा। और स्पेशली अगर आपके पास डैक वगैरह है तो भाई आप लोग तो आंख बंद करके ले सकते हो, बहुत तगड़ा साउंड क्वालिटी आएगा।
डैक वगैरह लगाना। मैं भी अभी सोच रहा हूँ डैक खरीदने के लिए। ओवरऑल साउंड क्वालिटी इस headphone की बहुत ही ज़्यादा कमाल की है भाई, आप लोग बिंदास कंसिडर कर सकते हो इसको साउंड क्वालिटी के लिए खाली। बाकी build quality तो जैसे मैंने बता ही दिया भाई, build quality, comfort and sound quality तीन मेन इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होते हैं। तो भाई तीनों इसकी बहुत ज़्यादा तगड़ी है। खाली जो कंफर्ट लेवल है वो उतना मज़ेदार नहीं लगा जितना मैं सोच रहा था, और मेमोरी फोम वगैरह होता तो ज़्यादा मज़ा आता। बाकी overall I am very very satisfied with the headphones. आपको अगर खरीदना है तो भाई नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, बिंदास खरीद सकते हो, एकदम हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेशन है। अगर आपका बजट दो हज़ार रुपया है, आपको वायर वाले ईयरफोन्स चाहिए कि घर पे बैठ के आपको मूवीज़ देखना है या फिर गाने भी सुनना है या फिर मेनली आपका काम है ऑडियो मिक्सिंग, प्रोड्यूसिंग या फिर वीडियो एडिटिंग वगैरह, तो भाई आंख बंद करके परचेस कर लो। स्पेशली अगर आप वीडियो एडिटर हो तो भाई बिंदास परचेस कर सकते हो। इस चीज़ में मेरा फुल्ली रिकमेंडेशन है। कभी कभी अठारह सौ में मिल जाता है बताओ, तो वो प्राइस में तो भाई स्टील डील है, आर, आराम से आप खरीद सकते हो। तो बस इतना ही था मेरा review गाइस। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल थी। अगर हेल्पफुल थी तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और ऐसे ही अमेजिंग क्वालिटी की टेक वीडियोस देखनी है तो घंटे के आइकन को भी दबा देना सब्सक्राइब करने के बाद, ताकि फ्यूचर में जब भी मैं नए वीडियोस अपलोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए तुरंत ही जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ। बस इतना ही बोलना था मेरे को। Thank you so much for watching this video guys, bye.